Welcome everybody, this is Indian fitness today. मैं हूं आपका होस्ट navjot singh और मेरे साथ हैं मेरे को होस्ट, आपके होस्ट shreyas kamath, जो जिनको आप shreyas kamath fitness से जानते होंगे, जो कि आदिकाल से वीडियोस बना रहे हैं। जब भारतवर्ष में इंटरनेट का युग अभी चला नहीं था तब से ये वीडियोस बना रहे हैं।
<laughs>
अ, सात्विक हमारा तब डायपर्स में था और Satvik Pandey जो दूसरे हैं हमारे, इनको आप इनके यूट्यूब चैनल Satvik Pandey से जानते होंगे। ये हैं हमारे India के सबसे खतरनाक एक्सपोज करने वाले। आपने एक्सपोज वीडियोस
अरे
और जो हमेशा और जो हमेशा साइड एंगल में बैठते हैं ऐसे करके।
बहुत ज़्यादा देखी होंगी। साइड एंगल में बैठ के साइड से बजाते हैं ये। और अगर आपको पता नहीं है कि मैं किसके, किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ तो इनके यूट्यूब चैनल Satvik Pandey आप सर्च कीजिए यूट्यूब के ऊपर, आपको पता चल जाएगा कि मैं ये बातें इनके बारे में क्यों बोल रहा हूँ।
हाँ।
इनकी शराफत के ऊपर मत जाइएगा।
हम्म।
अगर आपने पहले भी यहाँ पे Indian fitness today में आपने देखा है इनको, इनकी शराफत देखी है, तो इनकी शराफत के ऊपर बिल्कुल भी मत जाइए। इनका असली रूप देखना है तो इनके खुद के चैनल Satvik Pandey पे आप जाइए, तब आपको इनका असली रूप पता चलेगा।
कहाँ है?
मेरे बारे में आप जानते होंगे mind with muscle, मैं यूट्यूब चैनल के थ्रू। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं supplements के बारे में। अ, हम लोग किस तरह के supplements यूज़ करते हैं, कर रहे हैं, किस तरह के supplements हमें लगता है कि हमें फ़ायदेमंद साबित हुए हैं एंड किस तरह के supplements आपके लिए साबित, फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। एंड ऑल्सो हम इस बात के ऊपर भी थोड़ा सा टच करेंगे कि यूट्यूब के ऊपर जिस तरह से supplements बेचे जाते हैं उनके बारे में हमारी क्या राय है। तो कौन सबसे पहले अपना, अपने आप को एक्सपोज करना चाहेगा?
हम्म।
Supplements कौन-कौन से खा रहा है भाई?
ओके ठीक है। इ- इधर इधर कौन जिम बहुत रिसेंटली ज्वाइन किया? सात्विक भाई आपने ना? कितना टाइम हो गया आप?
हाँ,
हम्म,
हाँ तो आप शुरू कीजिए। हमें हम ऐसे शुरू करें।
तो मैं बताता हूँ, मैं लेता हूँ ग्लूटामिन और बीसी डबल ए और कुछ नहीं।
हाँ।
जी।
तो तो इससे क्या होता है, मतलब आपका सिर्फ अ, आपका मसल प्रोटीन सिंथेसिस मतलब ऊपर।
मैं वही समझ नहीं पा रहा हूँ, इससे कुछ साला हो ही नहीं रहा है।
<laughs>
मजाक की बात क्या करके अभी मैं ले रहा हूँ खाली वे प्रोटीन और आपका क्रेटीन मैंने बंद कर दिया क्योंकि बहुत कंट्रोवर्सी है उसको लेकर के, कि बालों का थोड़ा सा मैं भी श्योर नहीं हूँ उसको लेकर के, क्योंकि जो लोग, हाँ, जो लोग
हाँ नहीं वो होता है भाई, डेफिनेटली होता है।
नहीं होता, मेरे ख्याल से नहीं होता।
मेल पैटर्न बॉल्डनेस, नहीं आपको जेनेटिकल कंडीशन नहीं है ना नवजोत भाई, वो मुझे है।
बड़े नहीं, नहीं, हाँ मैं समझता हूँ, लेकिन मैं श्रेय को डिसएग्री किया कि नहीं होता।
तो, तो मुझे थोड़ा सा
एनीवेज, कौन कौन से supplements अब अभी तक आपने कौन कौन से यूज किए हैं, ये सवाल ये है।
वे प्रोटीन यूज किया है, क्रिएटिन यूज किया है, बीसी डबल ए स्टार्टिंग में यूज किया था जब नॉलेज नहीं थी, और आपका प्री वर्कआउट यूज करता हूँ अभी भी, और प्री वर्कआउट के ही अलग अलग मैंने जैसे आर्जिनिन हो गया, सिट्रुलिन हो गया, इनको कई बार अलग से ट्राई किया है।
हम्म। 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 हम्म, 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 इंग्रेडिएंट्स अलग अलग से, ओके।
आ, बाकी अश्वगंधा अगर काउंट होता है तो हर्ब्स में अश्वगंधा,
हाँ, हाँ,
हम्म।
गोक्षुरा, ट्रिबुलस, ये सब आपका
हाँ, हाँ, हाँ,
हम्म।
च्यवनप्राश।
हम्म।
हाँ।
कौन कौन से चीजें लगता है आपको कि मतलब इसमें से आपको फायदा किया, किसी ने कुछ थोड़ा किया, ज्यादा किया, क्या क्या लगता है आपको?
और और अ, जो
वे वे प्रोटीन ने डेफिनेटली हेल्प किया।
ध्यान से बोलना, रो, रोस्टिंग तो मैं करूंगा ही बाद में, नहीं तो।
हाँ हाँ, वे प्रोटीन ने तो हेल्प किया, और आपका जो है प्री वर्कआउट ने भी हेल्प किया थोड़ा सा पुश करने में जिम में। और आपका अश्वगंधा मालूम नहीं काम करता है कि नहीं, लेकिन लेके तो अच्छा लगा।
हम्म।
हम्म।
लेके मतलब खा के? अच्छा।
कहाँ
खा के खा के
कहाँ कहाँ अच्छा लगा अश्वगंधा लेके?
थोड़ा स्लीप बेटर हुआ ऐसा मुझे फील हुआ, पाँच परसेंट।
अच्छा।
हाँ।
हम्म।
अच्छा।
पाँच परसेंट परसेंटेज मत बोल भाई।
अच्छा।
<laughs> वीडियो के शुरुआत में मैं तुझे रोस्ट नहीं करना चाहता, परसेंटेज मत बोल भाई।
<laughs> हाँ।
नहीं नहीं, आप कर दो, आपको फ्री हैंड है।
तो तो ऐसे ऐसे कौन से सप्लीमेंट आपने लिया है और मतलब आपको मतलब लगा कि भाई म- लेने से पहले आपको लगा कि भाई मैं क्यों ले रहा हूँ, फिर भी आपने लिया, ऐसा कोई सप्लीमेंट है क्या कि मतलब आपको पता था कि मतलब हम बीसी डबल है, है ना?
हाँ, बीसी डबल है।
सेम। हाँ तो नहीं, मेरा मेरा अगर मेरा लिस्ट बहुत लंबा है भाई, तो आप आप शुरू करो नेक्स्ट।
शेख। हम्म। <laughs>
तो कौन कौ, कौन मैं मैं चलूँ क्या या फिर आप चलो?
मैं as you wish, ladies first, आप चलो
नहीं, आप आप चलो। <laughs>
भाई।
करो।
सो मैंने अभी तक यूज किए हैं supplements. सबसे पहले मैंने यूज किया जब मैंने जिम स्टार्ट किया था, मास गेनर। मास गेनर के साथ मैंने शुरुआत की, एंड then वे प्रोटीन। मैंने लिखा हुआ है ये सारे supplements, whey protein, then creatine, B C double A, glutamine, glutamine, okay, fish oil, casein
hmm.
No offence.
protein, no offense, casein protein, vegan protein, L-citrulline, citrulline malate, multivitamin guys.
कि-
उसके बाद टेस्टोस्टेरोन बूस्टर, शिलाजीत।
ये आवाज मतलब कई मतलब ये किसका नकल कर रहा है भाई तुम मेरे को मतलब सुना सुना सा लग रहा है ये आवाज।
अगर शिलाजीत सुना है? नहीं नहीं, किसी का नकल नहीं कर रहा मैं भाई।
नहीं नहीं
अच्छा, उसके बाद
<laughs>
नहीं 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 नहीं।
शिलाजीत मैंने यूज किया, एंड then अश्वगंधा। अगर आप काउंट करते हो तो ये कुल मिला के करीबन चौदह पत्र चौदह पंद्रह supplements हैं जो कि मैंने यूज किए हैं।
अत्रा। अच्छा।
एंड इसमें से मुझे किस चीज़ ने फ़ायदा किया, अ, अगर मैं टोटल 100% ऑनेस्टली बोलूँ तो मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि किस चीज़ ने मुझे अ, फ़ायदा किया और किस चीज़ ने नहीं किया।
ठीक है।
परसेंटेज की तो बात ही बहुत दूर है कि मैं बता दूं कि वे प्रोटीन ने इतना किया, क्रिएटिन, ये तो बहुत दूर की बात है, मुझे ऑनेस्टली नहीं पता है। एंड मुझे लगता है कि जो लोग इस तरह की बातें करते हैं कि पाँच परसेंट एंड दस परसेंट का, उन पता नहीं वो मतलब किस तरीके से कौन सी लैब में जाके वो अपना मतलब अपने आप को स्पुर्द करते हैं, एंड then lab उनके ऊपर टेस्ट करती है before whey protein, after whey protein, इतना फर्क तो वो कैसे करते हैं मुझे वो नहीं पता है, तो मुझे नहीं पता।
<laughs> नहीं ए, सा- सात्विक भाई, सात्विक भाई को कब हाँ, बोलो बोलो बोलो।
नहीं देखिए, जैसे अभी मैं इसका एग्जांपल थोड़ा देता हूँ। क्रेटीन, क्रेटीन जैसे जब मैंने मतलब लिया और छोड़ा, तो एक होता है जब आप कंसिस्टेंटली सब कुछ ऑन पॉइंट है, डाइट पॉइंट पे है, स्लीप पॉइंट पर है, ट्रेनिंग पॉइंट पर है, तो उसमें आप कुछ एडिशन सब्ट्रैक्शन करते हो ना तो आपको मालूम पड़ जाता है। मैंने क्या था कि मैं क्रेटिन लेता आ रहा था एक साल से, तो अच्छी खासी स्ट्रेंथ हो गई थी, और छोड़ने के बाद नोटेबल डिक्रीज था स्ट्रेंथ में, तो आइडिया लग जाता है।
द प्रॉब्लम इज के वो जो आपको बेनिफिट मिलता है वो इतना कम होता है कि उसको फील कर पाना या मेजर कर पाना is next to impossible in my opinion.
I disagree, I disagree,
अगर आपको लगता है Okay
ऐसा नहीं है।
I disagree.
हम्म
मैं बताता हूँ क्योंकि मैं मैं बताता हूँ कि मैं आपसे डिसएग्री क्यों करता हूँ। अभी अगर आप बिगिनर हो ना या फिर इंटरमीडिएट हो, ठीक है, तो ओके इंटरमीडिएट छोड़ा, beginner first one and half to two years of training, तब आपको क्रिएटिन लेने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जो भी प्रोग्रेस होता है वो नेचुरली आपका मतलब इंक्रीज हो जाता है, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
दो साल के बाद क्या होता है ना कि आपका जो जिम में वो प्रोग्रेस होता है ना स्लो डाउन हो जाता है, स्पेशली लिफ्टिंग वेट्स, ठीक है। और क्रिएटिन तभी काम करता है जब आप मतलब एक शॉर्ट ड्यूरेशन का वर्कआउट करते हैं, मतलब छह से पंद्रह सेकंड का set, which is usually like six to eight reps ज्यादा तक, you know like that, या फिर लाइक इवन लाइक फोर रेप्स, ठीक है। अभी क्या होता है ना, दो तीन साल के बाद आपका स्ट्रेंथ कम हो जाता है, तब आप अगर क्रिएटिन लेना शुरू करेंगे ना तो आपको definitely you will see a push, ठीक है। You will definitely, I can guarantee, मैं लिख के दे सकता हूँ आपको कि वो जो भी परसेंटेज मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन आपको डेफिनेटली चेंज इन परफॉर्मेंस दिखेगा। क्रिएटिन इज वन सप्लीमेंट जो मेरे हिसाब से सबको लेना चाहिए, specially if you are a healthy person, आपका किडनी का कोई प्रॉब्लम पहले नहीं हुआ है, या फिर किडनी स्टोन का कुछ प्रॉब्लम नहीं है, या फिर बेसिकली आपका urine test is perfect, you can definitely go and take creatine, you will see changes.
hmm हम्म
और आपके कॉग्निटिव हेल्थ को भी बेनिफिट देता है आपका, uh, जो जो दूसरा क्या है, ग्रोथ ग्रोथ हार्मोन से भी कुछ लेना देना है उसका।
या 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 that is proven. मैंने वो स्टडीज हम्म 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 हम्म
तो I agree कि मतलब ऐसा परसेंटेज सब मुझे पता नहीं है, लेकिन if you are not a beginner you should and you are on a strength program, अगर आप पंद्रह रेप्स सब कर रहे हैं तो क्रिएटिन से कुछ नहीं होता भाई, आप मत लिए।
मेरे कहने का मतलब ये है कि जिस तरह से आप एक्सपेक्ट करते हो ना, एक एक्सपेक्टेशन सेट हो जाती है बंदे की कि अच्छा मैं यार ये सप्लीमेंट ले रहा हूँ तो मुझे पता नहीं क्या मिला, ऐसा ऐसा।
नहीं, एक इस इसके ऊपर एक और स्टडी है वो कि ऐसी,
एंड मैं मेटिकुलसली ट्रैक करता हूँ, मैं इस चीज़ को ना, मैं डाटा कलेक्शन को बहुत बड़ी चीज़ मानता हूँ और मेरी हर एक चीज़ आप मुझसे मेरे दो साल पिछले रिकॉर्ड मेरे मांगोगे तो मेरे पास लिखे हुए हैं कि मैंने इस दिन ये सेट लगाया था, यहाँ पे मेरी परफॉर्मेंस इस तरह की थी।
हाँ हाँ मैं एग्री कर रहा हूँ।
तो मैंने वो मेरे फोन के ऊपर मैं आपको चार्ट्स दिखा दूंगा कि ड्यूरिंग क्रिएटिन मेरा किस तरह, पता क्या चीज़ होती है, ये जो चीज़ें हैं वो इतने सारे वेरिएबल्स होते हैं जो आपकी परफॉर्मेंस को या फिर आपके रिजल्ट्स को अफेक्ट करते हैं कि इन चीज़ों का असर इतना कम होता है कि उसको ट्रैक कर पाना इज वेरी वेरी डिफिकल्ट। हाँ ये चीज़ है कि अगर आप मानते हो कि मेरी स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी अगर एक दो रैप आपने ज़्यादा निकाल लिया कभी, तो ठीक है, आपको फिर वो कंफर्म हो जाता है वो।
श्रेयस भाई,
और ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो नॉन रिस्पॉन्डर्स होते हैं क्रिएटिन का, ठीक है,
वही वही मैं वही वही बोलने वाला था।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली मेरे दिमाग में भी था थी ये बात कि हो सकता है कि मैं नॉन रिस्पॉन्डर हूँ या फिर मैं उतना अच्छा, एग्जैक्टली ये ये बात थी मेरे भी दिमाग में।
ठीक है, हाँ। और और जब जब अगर आपको मतलब ऐसा है कि अगर आपके मन में कि मतलब क्या रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, तो that is why you have research, है ना। आप रिसर्च लेके कुछ सप्लीमेंट लेते हो तो अगर आपको फील भी नहीं होता ना, तो आपको एटलीस्ट पता है कि ये काम करने वाला चीज है, है ना। लाइक फॉर एग्जाम्पल आप, I understood your point, I understood your point, है ना, बट
हाँ नहीं, मैं I am not डिनाइंग, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। हाँ,
प्लस इसी
बट आई,
आपने अभी तक भी अपना वो लिस्ट वैसे बताई नहीं, हमने तो दोनों ने बता दी, आपने जो आप
में जो
हाँ मैं मैं बताऊंगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
लेते हो वो चीज़ें हमने बताई नहीं। हाँ, माइड्रोल पहले बोल देना।
और मेरे एक्सपीरियंस, हाँ मेरे एक्सपीरियंस से आप सीखो गाइस कि सप्लीमेंट, फर्स्ट डिस्क्लेमर देता हूँ कि supplements are useful, but आपको पता होना चाहिए कि आपके बॉडी के लिए क्या आपको लेना चाहिए, ठीक है। सो फर्स्ट सप्लीमेंट जो मैंने लिया था वो है मसल फार्म का कॉम्बैट पाउडर, ठीक है। आप अगर आपको पता है तो नो पता नहीं होगा शायद, हाँ वो मतलब उस टाइम में बहुत आ, <laughs> अरे क्या भाई, जब मैंने यूट्यूब शुरू किया था आप तो शादीशुदा थे भाई, आप क्या बोल रहे हो मेरे को, ठीक है।
नहीं पता। हाँ, आदिकाल के मैं मैंने तो पहले बोला था, अच्छे से बता दो क्या चीज़ होती है वो। अरे यार वो चीज़,
बच्चा तब भी था।
हाँ हाँ तो ठीक है, तो मसल मसल फार्म का कॉम्बैट वो प्रोटीन पाउडर जब मैंने लिया, मैंने दो स्कूप लेना शुरू किया दिन में, ठीक है।
हाँ
मेरा रिजल्ट गाइस बहुत अच्छा आया, ठीक है, क्योंकि I was on a protein deficient diet, मैं उतना प्रोटीन नहीं खाता था, ठीक है।
exactly, okay okay, so this is the main, ये लाइन या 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 ये जो लाइन है इसको आप हाईलाइट करके अपने दिमाग में बिठाओ कि इनको प्रोटीन लेने से रिजल्ट दिखा क्योंकि he was deficient in protein.
तो वैसा आता है प्रोटीन से रिजल्ट। हम्म
मेरी नजर में कोई supplements जो सबसे ज्यादा आपका बेनिफिट करेंगे वो है न्यूट्री, न्यूट्रिएंट बेस्ड जो supplements होते हैं, जैसे जैसे इन्होंने प्रोटीन का नाम लिया, और वो तब आपके लिए बेनिफिशियल होंगे अगर आप उन न्यूट्रिएंट्स में डेफिशिएंट हो।
हम्म हम्म
अगर आप अगर आप पहले से ही आपका लेवल सही है तो फिर वो उसकी तरह का, जिस तरह से श्रेय को आपको आप बोल रहे हैं ना ये कि इसको बहुत अच्छा बेनिफिट मिला, वो बेनिफिट आपको नहीं दिखेगा।
हम्म
ये है।
Need of need of the hour के हिसाब से देखना चाहिए कौन सा सप्लीमेंट लेना है।
exactly एग्जैक्टली
और जो एंटी सप्लीमेंट कल्चर है उसका भी थोड़ा सा मैं बोलना चाहूंगा। लोग का आजकल चल रहा है बहुत कि hundred percent natural, hundred percent natural. अब कोई बंदा फॉर एग्जांपल विटामिन डी में डेफिशिएंट है तो क्या आप उसको ये बोलोगे दोपहर में बारह बजे जाके धूप में लेट जा आधे घंटे के लिए, या एक गोली ले लो?
नो एक्चुअली जो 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 डेफिशिएंसीज है ना, अगर आप अपने लिए कुछ सबसे बढ़िया काम कर सकते हो तो आप अपनी डेफिशिएंसीज को किसी भी तरह से सप्लीमेंटेशन के थ्रू, अपनी डाइट को इम्प्रूव करने के थ्रू आप उसको सुधार सकते हो, तो वो चीज़ आपके लिए सबसे बढ़िया रहेगी आपकी ओवरऑल fitness जर्नी में। अगर कोई काम आप कर सकते हो तो आप अपनी डेफिशिएंसीज को, कोई भी चीज़ आपकी कोई सप्लीमेंट है चाहे आप कैसे भी करके अपनी डेफिशिएंसीज को दूर कर सकते हो, तो वो चीज़ आपके रिजल्ट्स में सबसे बड़ा जंप लाएगी इन माय ओपिनियन।
हाँ हम्म हाँ तो उसके बाद मैंने इन्वेस्ट किया क्रिएटिन में। तो first two years of my training creatine और वे प्रोटीन को छोड़ के मैंने कोई भी सप्लीमेंट यूज नहीं किया, ठीक है।
और आप देख सकते हैं, I don't know how many of you saw my transformation, लेकिन मैं फोटो डाल दूंगा। तो that was my transformation just, and that was my best physique according to a lot of people. उसके बाद मैंने ग्लूटामिन लेना शुरू किया for reducing soreness and increasing recovery. ऐसा कुछ नहीं हुआ। उसके बाद आ गया प्री वर्कआउट का ट्रेंड शुरू हुआ। तब मिस्टर हाइड करके एक प्री वर्कआउट होता था, तो वो मिस्टर हाइड में होता था 420 mg ऑफ कैफीन, ठीक है, लिया भाई।
420 mg of caffeine.
हाँ हाँ ठीक है, मतलब High level, high level of, uh, caffeine था उसमें।
बाप रे।
लेकिन अभी मेरा जो सप्लीमेंट स्टैक है इट इज स्लाइटली डिफरेंट, ठीक है। तो मैं आपको कुछ चीजें बता दूंगा, लेकिन आप, आपको ये सब लेने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि मैं क्या ले रहा हूँ, क्यों ले रहा हूँ, ठीक है। अभी फर्स्ट जो है
बच्चे बच्चे ये चीजें मत लें।
ये है हिमालय का गैस एक्स करके, ठीक है।
अच्छा,
ये, ये एक सप्लीमेंट नहीं है, ये आपके डाइजेशन के लिए है, ठीक है।
ये क्या चीज है? हम्म।
मुझे पता नहीं कि काम करता है कि नहीं, लेकिन बहुत चीप है, मैं लेता हूँ, दो पिल्स दिन में लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद अश्वगंधा, डेफिनेटली पता नहीं कि जैसे सात्विक भाई ने बोला पांच परसेंट या बीस परसेंट, मुझे पता नहीं, लेकिन डेफिनेटली कुछ तो करता है गाइज मेरे लिए।
हम्म। नहीं नहीं, ये ये करता है फॉर, हाँ, स्ट्रेस अगर लेवल्स हैं आपके काफ़ी ज़्यादा, वो उसके ऊपर आप वर्कआउट करते हैं तो it is also added stress to your body, तो इस सिचुएशन में मेरे ख्याल से हो सकता है अश्वगंधा।
सम सॉरी या राइट हो सकता है, ठीक है। और नेक्स्ट जो सप्लीमेंट है वो है ओमेगा थ्री।
हम्म।
तो
ये मैं बोलना भूल गया कि मल्टीविटामिन, ओमेगा थ्री और कुछ सप्लीमेंट जो नवजोत भाई ने कहे थे वो भी थे मेरे उसमें।
आ, <laughs> ठीक है, तो वो
हाँ, मैंने इसीलिए लिख लिए थे, मुझे पता था तुम लोग भी सारे जहान के करते होगे, लेकिन अ, वो फिर भूल जाओगे <laughs> इसलिए मैंने लिखे।
हाँ, और ये मल्टीविटामिन लेता हूँ मैं, जिसमें प्रोबायोटिक्स भी है, तो वो मैं एक पिल लेता हूँ, लेकिन रोज नहीं लेता हूँ।
हम्म।
अगर मैं दिन में मतलब फ्रूट्स और वेजिटेबल्स कुछ खाता नहीं हूँ तो मैं मल्टीविटामिन लेता हूँ। लेकिन मल्टीविटामिन
तुम तो दुकान से जाके बैठे हुए इधर टेबल पे, मुझे लगता है।
<laughs> मल्टी, मल्टीविटामिन का प्रॉब्लम क्या है ना गाइस, कि multivitamin it is not very bio available, मतलब ऐसी कोई ब्रांड नहीं है जो उसको ऐसे बनाती है कि एब्जॉर्प्शन अच्छा है, लेकिन क्या है, ले, लेता हूँ कभी-कभी।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
उसके बाद ये मैंने नया बाई किया है, लेकिन मुझे पता नहीं कि कितना काम करता है, लेकिन ये मैंने Derek more plates more dates का वीडियो देख के, अ, बाई किया, जो हाँ,
ब्रेन एंड मेमोरी सपोर्ट क्या है इसमें?
अच्छा, न्यूट्रॉप।
इसमें, इसमें नूट्रोपिक्स, ठीक है, इसमें एक इंग्रेडिएंट है, इसका नाम है गेट रेडी बकोपा मोनिएरी एक्सट्रैक्ट करके, ठीक है।
हाँ।
तो उ-, उसके, उसके जो डेरिक का जो वीडियो था उसमें ये इंग्रेडिएंट था, तो मैंने सिर्फ उसके लिए लिया, वो है।
<laughs>
और मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से जो डेफिनेटली कुछ हेल्प करता है वो है इंडियन, अ, फेमस, अ, करक्यूमिन। तो इसमें है curcumin and BioPerine. So curcumin is basically हल्दी का एक्सट्रैक्ट, ठीक है।
हाँ।
ओके, दूसरा है पोटेशियम। पोटेशियम, अ,
अरे बाप रे बस बस हो गया।
पोटेशियम सिट्रेट।
हाँ, रुको रुको भाई रुको, मैं बताता हूँ, मैं लेता नहीं हूँ, मैं आपको प्रूफ भी दिखाता हूँ भाई, देखो इसके अंदर,
इसने केमिस्ट की दुकान खोली हुई है इधर। अच्छा अच्छा चल छोड़, मान गए मान गए।
ठीक है।
<laughs> चलना
मैं दिन भर यही खा।
तो लेकिन आपको लेने की जरूरत नहीं है, मैं आपको
नहीं, अगर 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 अभी जैसे हमने आ, आपके खत्म हो गए supplements या अभी बैठे हम लोग?
हाँ भाई, हाँ भाई, हो गया भाई, हो गया, और कुछ नहीं है।
अच्छा तो तो अभी और
और और और और और और सॉरी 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 सॉरी, और और एक और है, एक और है भाई, तो फाइनल सप्लीमेंट ये है विटामिन डी।
एक और है अभी।
मैं डेफिशिएंट था विटामिन डी में, ये मेरे डॉक्टर ने दिया था, तो एट वीक्स के लिए मैंने इसको लिया, तो अभी ठीक हो गया।
हम्म
तो या बस उतना ही है।
हम्म।
और, और एक sorry last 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 last
अभी झाड़ ले अपनी pockets वगैरह झाड़ ले ना, पॉकेट्स झाड़ ले, देख ले कहीं निकलेगा और भी।
निकल निकल गया।
<laughs>
<laughs> एक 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 लास्ट एक लास्ट चीज मैं बताना चाहता हूँ गाइज कि आपको मैंने ये सब दिखाया, ठीक है, इसमें नाइन्टी परसेंट आपको नहीं चाहिए, मेरे को भी नहीं चाहिए, मेरे को पता है, लेकिन मेरा सिचुएशन अभी ऐसा है कि मेरा जो, जो भी मेरे को it is helping me to get back to my old self, मैं उसको मा-, लेके जा रहा हूँ, और it is helping me in some way even if it is placebo, ठीक है।
हम्म। hmm hmm हम्म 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 हम्म
अगर प्लेसिबो भी हो, I am much happier, I am much more focused on my work and everything, ठीक है।
हम्म हम्म hmm hmm हम्म।
तो अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप मत ले लो गाइस, ये सब, ये सब महँगे है गाइस, लाइक this is six hundred.
और और यही यही Suggestion है इन जनरल। अगर आप जैसे अ, हम लोगों को देख के हो सकता है कि आपके दिमाग में आए कि मुझे क्या लेना चाहिए, ये सवाल आ सकता है ना आपके दिमाग में कि मुझे क्या लेना चाहिए कि मुझे अच्छे रिजल्ट्स मिले जिम में, तो उसका जवाब श्रेय की ये बात है कि जो मेरे लिए चीज़ें काम कर रही हैं वो मेरे लिए काम
Hmm, correct, correct,
हम्म।
कर रही हैं, क्यों कर रही हैं, क्यों, क्योंकि मुझे उनकी ज़रूरत है। Supplements के बारे में Generally सिर्फ और सिर्फ यही एडवाइस दी जा सकती है।
exact.
अगर कोई मुझसे पूछे कि भाई मैं इस तरह के क्वेश्चन I am sure आप लोगों को भी आते होंगे, भाई मैं वे प्रोटीन ले लूं, नहीं पता मुझे कि आपको लेना चाहिए कि नहीं, अनलेस कि मुझे पता ना हो।
नीड जो है वो इंडिविजुअल स्पेसिफिक होती है ना।
हाँ हाँ exactly, it's a perfect segue के जिस तरह से यूट्यूब के ऊपर रिकमेंडेशंस दी जाती हैं supplements के बारे में, एंड जिस चीज़ से मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो, होती है कि ये स्टैक ले लो आप, पाँच छः supplements का ये स्टैक ले लो, इससे आपकी बल्किंग हो जाएगी या फिर इससे आपकी कटिंग हो जाएगी, ये स्टैक बिगिनर्स के लिए है, ये स्टैक इसके लिए उसके लिए है। अम, इसके, इसके बारे में मैं थोड़ा सा, अ, बात करना चाहता था।
Ninety percent of YouTube videos जो आजकल बनते हैं ना, उसमें डेफिनेटली एंड में या बिगिनिंग में एक स्पॉन्सर होता है, और मेनी यूट्यूबर्स वीडियोस तभी डालते हैं जब कोई like only if there is a sponsorship in that video, वरना वीडियोस नहीं बनाते भाई।
होली आई, दिवाली आई,
प्लस ये स्टैक, स्टैक वाला वीडियो सेल्स।
हाँ, स्टैक, स्टैक, स्टैक ऐसा करके, मतलब ऐसा, ऐसा एक
और उसमें फायदा भी है ना, ए, एक तो ये फायदा है वैसे, ए, एक चीज तो है ना कि अगर सपोज करो कि मैं एक ही सप्लीमेंट ये उठा के कहूँ कि ये वाला ले लो, तो अगर मेरे सपोज करो कि दस लोगों ने मेरी बात मान के ये ले लिया एक सप्लीमेंट, हाँ बढ़िया बढ़िया तो ऐसे ही रहे, तो <laughs> अगर दस लोगों ने एक सप्लीमेंट लिया और मेरी टोटल सेल्स कितनी काउंट होंगी, टेन, अगर मैं पांच supplements का स्टैक बना के भेजूं और वही दस लोग लें तो मेरी सेल कितनी होगी, पचास।
हम्म, हम्म।
तो ये, लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या है कि सर पांच अगर सप्लीमेंट आपने लिए तो आपको नहीं पता कि उसमें से तीन आपके लिए शायद ना काम करें, और अगर तीन काम नहीं कर रहे तो एक हज़ार का भी अगर मान के चले एक, एक सप्लीमेंट, तो तीन हज़ार पर मंथ आपने वेस्ट करके ट्वेल्व मल्टीप्लाइड बाई कितना हो गया, छत्तीस हज़ार के करीब करीब छत्तीस हज़ार रुपये आपने वेस्ट कर दिया।
हम्म।
वो छत्तीस हज़ार रुपये आप कहीं बेटर किसी अच्छे ट्रेनर को दे के इन्वेस्ट करके उससे कहीं गुना ज़्यादा, कहीं गुना ज़्यादा आप उससे रिजल्ट ले सकते थे। प्रॉब्लम यह है ना कि इस तरह
सही सही पॉइंट है वो, एग्जैक्ट करेक्ट पॉइंट है।
ये पॉइंट तो बढ़िया है।
And adults should be smart enough to make good decisions.
hmm. हाँ, हम्म, हम्म, हम्म।
ठीक है कि मतलब ऐसा ऐसा जो भी वीडियो देख के मतलब अगर सप्लीमेंट खरीदते हो तो गलती किसकी है भाई?
हम्म, हम्म,
ये तो इसका काम कर रहा है। जैसे आपने उस दिन तरुण भाई के बारे में बताया कि मतलब ये सब
हम्म, हम्म,
हम्म।
इसको पता है कि ये सब कर रहा है लेकिन फिर भी कर रहा है, लेकिन at the end of the day it is also people's.
hmm,
मैं मैं इसीलिए पहले मुझे बहुत बुरा लगता था जब लोग मुझे मैसेज करते मेरे को स्कैम किया इसने उसने स्कैम किया।
हाँ, हाँ,
अभी मेरे को बुरा नहीं लगता क्योंकि I am not saying that I am something someone great, लेकिन हमारे जैसे भी लोग होते हैं जो आपको बताते हैं कि मतलब भाई नहीं जरूरत है ये सब, है ना, तो जाके ढूंढो। सात्विक भाई की तरह बहुत यूट्यूबर्स है, उनको जाके ढूंढो आप, ठीक है। तो वो बताते बताते हैं कि भाई ये सब लेने की जरूरत नहीं है। नवजोत भाई भी बताते हैं, मैं भी बताता हूँ। तो you there is good information also,
गलती मैं इसमें कहूंगा कि परिस्थितियों की है, लोगों की भी नहीं है, क्योंकि अब वो उसी की तलाश में रहते हैं ना, अच्छा वीडियो दिख जाए। अब रास्ते में उनको कोई वो क्रिएटर मिल गया जो स्टैक पकड़ के खड़ा है, उनको उनके पास मेजर नहीं है ना सही गलत का।
हम्म।
है ना।
इसको एथिकली मेरे ख्याल से किया जा सकता है ये काम। और पर्सनली मैं अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं कोई अपनी तारीफें नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। और मेरा तरीका ये है कि अगर सपोज करो कि मैं किसी सप्लीमेंट को रेकमेंड करूं भी तो मैं कॉन्टेक्स्ट बता दूं थोड़ा सा लोगों को कि किस कॉन्टेक्स्ट में ये चीज़ फायदेमंद हो सकती है।
हम्म,
ऐसे जनरलाइज्ड रिकमेंडेशन मैं ना दूं तो वो बेटर है।
हम्म।
तो फॉर एग्जांपल
तरह से
वही वही तो मैंने अभी बताया ना,
मैंने अभी रिसेंटली मैंने प्री वर्कआउट को प्रमो दिया, मतलब कि प्री वर्कआउट को क्या बोलते हैं उसको, क्या किया मैंने, प्रमोट किया, यही बोलते हैं, एंडोर्स किया या
एंडोर्स।
एंडोर्स एंडोर्स किया, हाँ।
हाँ, यल्ला यल्ला। तो प्री वर्कआउट को जब मैंने आ, किया तो वो मैंने तब प्री वर्कआउट मेरे पास बहुत टाइम से पड़ा है, जिस ब्रांड का मैंने प्री वर्कआउट एंडोर्स किया वो मेरे पास बहुत टाइम से पड़ा था, एंड मैंने तब उसको एंडोर्स किया जब मुझे खुद यूज करने का नीड फील हुआ और मैंने वो चीज़ बताई कि मैं क्यों नीड फील कर रहा हूँ। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे नॉर्थ में बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती थी, अभी तो सुबह पाँच बजे मैं अगर जिम जाना है तो मुझे खाली पेट जाना पड़ता था, तो मुझे लगता था कुछ कुछ हो तो थोड़ा सा वो पुश कर सकता है मुझे जिम की तरफ।
हम्म,
तो मैंने वो कॉन्टेक्स्ट भी बताया लोगों को कि इस वजह से मैं ले रहा हूँ, अगर आप मेरी जैसी सिचुएशन में हो तो ये चीज़ आपके लिए फ़ायदा कर सकती है।
हम्म।
एंड मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको हमेशा के लिए ऐसे यूज ही नहीं करता रह सकता, मतलब जिस तरह से मैं कर रहा हूँ वही अगर मैं बता दूं तो बहुत अच्छे से लोग समझ सकते हैं, ये बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें हैं नहीं है।
In the end, at the end of the day partially जैसे सात्विक भाई ने बोला कि लोगों के मन में ये रहता है कि भाई मेरे को कुछ ऐसा चाहिए जो मेरे को काम करेगा, और यूट्यूब आप यूट्यूब को बहुत पता है और यूट्यूब आपको वही लेके जाएगा, वो वीडियो दिखाएगा, link in the description, click.
हाँ। यूट्यूब का ऐसा है ना कि गूगल और यूट्यूब का ऐसा है कि जितना आप आपके बारे में नहीं जानते हो, गूगल आपके बारे में जानता है। और
Exactly,
सही बात है।
अगर उसको पता है, वो सब सुन रहा है, अगर उसको पता है कि आपका इंटरेस्ट बी सी डब्ल्यू एज में है तो आपको सिर्फ वो वीडियोस देखनी को, देखने को मिलेंगी जो कि बी सी डब्ल्यू एज की बढ़ाई कर रही हैं।
सब सुन रहा है, सब सुन रहा है। हम्म।
तो वो आप ऑलरेडी बस ऑन द वर्ज हो खरीदने की, आपको सिर्फ वो चाहिए, वैलिडेशन चाहिए किसी से, किसी डोले वाले आदमी से कि
हम्म। हम्म हम्म।
हम्म।
हाँ, जो अगर आप वाकई में सप्लीमेंट से ही बेनिफिट लेना चाहते हो तो मेरा बहुत सिंपल और सीधा फंडा है इसके मामले में। अगर मुझसे कोई भी पूछता है तो supplements आपको सिर्फ और सिर्फ वो आपको काम करेंगे जिसकी आपको ज़रूरत है, एंड जो न्यूट्रिएंट बेस्ड supplements हैं, बाकी के जो परफॉर्मेंस एनहेंसिंग, ये जो फैट बर्नर है, चाहे वो प्री वर्कआउट है, वो एज सच कुछ आपको आपकी उससे आपके मसल बड़े नहीं होंगे ना आपकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी, एज सिंपल एज दैट। वो सिर्फ आपको हो सकता है कि किक मार के जिम तक लेके जाए, लेकिन जिम में जाके आपको खुद ही सब कुछ करना पड़ेगा at the end of the day.
Correct, exactly. ये वीडियो एंड करने से पहले guys, I want to throw a question to ये दोनों, एंड वो क्वेश्चन है कि आप दोनों एक, एक, अ, बंदे को ट्रेन कर रहे हो, ठीक है, और उसका genetics is good and he has been working out for 4 years, ठीक है, और उसका फिजिक एक गुड लेवल पे है, और उसका अभी गोल है कि you know he wants to get, जो भी सात्विक भाई बोलते हैं 2% 3% मोर, यू नो, जितना भी वो खींच सकता है उतना प्रोग्रेस उसको चाहिए, ठीक है, और आप उसका कोच हो, ठीक है, और वो बोल रहा है कि भाई मेरा मतलब अभी कुछ प्रोग्रेस नहीं आ रहा है, मेरा स्ट्रेंथ बढ़ नहीं रहा है और जिम में पहले जैसा नहीं लग रहा है, तो आप उसको वर्कआउट आपने ठीक से बनाया, ठीक है, फिर भी उसको परफॉर्मेंस उसका इंप्रूव नहीं हो रहा और he is not reaching his desired goal, तो क्या आप उस, क्या supplements आप उस, उस तरीके के, आ, क्लाइंट को रेकमेंड कर सकते हो?
Hmm. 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 Hmm.
क्यों मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि there are some people who are very very serious about their physique, ठीक है, who want to reach the top level that can be achieved naturally.
Hmm.
तो नेचुरली आप उनको कौन से सब ऐसे supplements रेकमेंड करोगे? क्योंकि
I'll be very specific. I'll be very specific with him.
okay, yeah, be, yeah, be specific, yeah, be specific, yeah, tell me what, what would, what would you.
हाँ, मैं उसका टेस्ट करवा के, ब्लड टेस्ट करवाऊंगा, उसका थॉरो एनालिसिस करूंगा कि वो किस चीज़ में उसकी थोड़ी बहुत कमी पेशी है और उस कमी पेशी को दूर करने की कोशिश करूंगा। That's it.
Hmm.
मेरे मुंह की बात छीन ली।
अच्छा, तो
एंड
मैं मतलब
आप, आप दोनों
एंड हम्म एंड अगर अगर मुझे लगता है कि कुछ supplements सिचुएशन के हिसाब से उसके लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं, जैसे कि अगर वो स्ट्रेंथ गेन करना चाहता है, मुझे लगता है कि क्रिएटिन उसमें हेल्प कर सकता है, तो मैं उसको दूंगा। अगर मुझे लगता है कि उसको प्रॉब्लम हो रही है खुद को मोटिवेट करके जिम आने की, तो मैं हो सकता है कि उसको प्री वर्कआउट दूं। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा सिचुएशन के हिसाब से मैं देखूंगा, ऐसे नहीं बोल दूंगा चल जा फलाने वाले वो होली की सेल
हम्म, हम्म।
अगर आप
लगी है जाके ले ले वो स्टैक।
<laughs> अगर आप बात कर रहे हो कि नेचुरल लिफ्टर है तो डेफिनेटली जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक नेचुरल बॉडी बिल्डर की लाइफ में वो है उसका स्लीप। कैसा सो रहा है, क्या पैटर्न है, मतलब आप लगा लो परसेंटेज तो अभी मैं नहीं बोलूंगा, नवजोत भाई नहीं तो मार लेंगे। <laughs> मतलब बहुत बड़ा रोल प्ले करती है।
हंड्रेड परसेंट।
हाँ, बहुत बड़ा रोल प्ले करती है sleep in optimising your hormone levels. तो अगर स्लीप से रिलेटेड स्ट्रगल है उस बंदे की तो डेफिनेटली अश्वगंधा और कैमोमाइल टी अगर काउंट होती है तो, नहीं तो फिर मेलाटोनिन तो है ही। ये स-
एक, एक, एक ना यहाँ पे ये एक, एक और प्रॉब्लम भी है। Ashwagandha is a very good supplement, लेकिन कुछ चीज़ों को ना आप एज अ बैंडेड भी यूज कर सकते हो जो कि आपको नहीं करना चाहिए। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी स्लीप अच्छी नहीं है और आप सो ही नहीं सकते तो अश्वगंधा को एज ए बैंडेड आप यूज नहीं कर सकते हो। आप ऐसा मत सोचिए कि अगर आपकी स्ट्रेस लेवल्स बहुत ज़्यादा हाई हैं, मैं स्ट्रेस लेवल्स के ऊपर काम नहीं करूंगा लेकिन मैं साथ में अश्वगंधा लेके मैं अच्छे रिजल्ट्स ला लूंगा, नहीं आएंगे।
हम्म।
एज आपको ना सिर्फ अश्वगंधा, आप इसको एक बैंडेड की तरह नहीं हम यूज कर सकते, ये मेरा पॉइंट है।
हम्म। Correct, correct. And if
वो ये है कि एक एज, एक एज दे देगा, मतलब बाकी तो आपको ही देखना रहेगा कि अगर आप थोड़ा सा आपको मैनेजमेंट में हेल्प करेगा, स्ट्रेस मैनेजमेंट में, बट बट ये है कि आपको थोड़ा सा विलिंग होना पड़ेगा खुद ही से।
हम्म। जैसे, जैसे मैंने बोला, हाँ, जैसे मैंने बोला, like first of all lifestyle changes, that is the most important thing.
hmm.
लेकिन ये जो प्लेसिबो है ना, जैसे हमने लास्ट दो कभी बात की है हमारे चैनल में कि प्लेसिबो कभी-कभी जिन लोगों के लिए मतलब, uh, who are in need of something to help them change something, है ना, जैसे for, for example me, uh, for me I don't know if ashwagandha helps me with sleep or anything, लेकिन for the last week I have been sleeping better, but at the same time I've also started getting sunlight, you know, ये सब भी मैंने चेंज किया है।
hmm. hmm, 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 हम्म।
लेकिन I, I agree with both of you जो आपने बोला कि मतलब, uh, आप अपने क्लाइंट को ऐसे ऐसे बोलेंगे। Like for me, like guys, अगर आप मेरे से पूछेंगे कि अगर आपको everything you want to maximize everything, मतलब एवरीथिंग मतलब you want to get the most out of your workout, मतलब जब आप जिम जाते हो मतलब आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न चाहिए, ठीक है, तो मैं आपको सप्लीमेंट जो रेकमेंड करूंगा, I won't even recommend whey protein. Whey protein is not needed, I promise you it is not needed, ठीक है। अगर आप दिन में आपका one point eight grams of protein पर केजी लेते हो ना, you don't need whey protein, ठीक है। But in India unfortunately lot of people are vegetarian, so that is where whey protein आपको आए, काम आएगा। लेकिन कैफीन, ठीक है, अगर आपको कोई एंजाइटी, स्लीप दो बजे से पहले, दोपहर दो बजे से पहले अगर आपको वर्कआउट करना है तो आप कैफीन ले सकते हो, ठीक है। चार ग्राम, हाँ, चार मिलीग्राम पर केजी आप ले सकते हो, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। और सिट्रुलिन मैलेट या फिर एल सिट्रुलिन, आठ से दस ग्राम एल सिट्रुलिन और sorry, six to eight grams of L citrulline और टेन ग्राम्स ऑफ, uh, क्या बोलते हैं, सिट्रुलिन मैलेट, ठीक है। और, uh, हो गया गाइस, बस हो गया।
हो गया गाइस बस।
<laughs> ये बड़ा अचानक नहीं हो गए?
तो फिर ये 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 नहीं फिर
नहीं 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 नहीं, एक और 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 ओमेगा थ्री, ठीक है। हमारे generation needs, no it you need it bro, like हमारे जनरेशन it
नहीं, अरे यार मैं यही
नहीं, गोल स्पेसिफिक बात
is up.
बोल रहा हूँ ना कि आपकी बातों घूम घुमा के वही आ रही है कि अगर आप क्या क्या बोल क्या रहे हो, आप सुनो ना खुद को कि आप कोई भी
हो रही है तो थोड़ा, हाँ।
हाँ हाँ, अगर अगर आपको if you want to मैक्सिमाइज, या
चीज अगर आप लगा रहे, अगर
हम्म।
अगर या if you want to maximise, ठीक है, but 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 at the same time, but भाई भाई at the same time we are also trying to lead a healthy life as well.
अगर आप, हाँ,
जैसे मैंने आपको फर्स्ट बोला है वीडियो के स्टार्टिंग में, अगर if your quality of life is not good, gym जाने से कोई यूज ही नहीं है भाई आपको, है ना। तो आई अंडरस्टैंड आप लोग मेरे को क्या बोल रहे हैं, लेकिन I believe,
the problem is what the I tell you what the problem is. The problem is कि हम सब डिफरेंट हैं। जिस चीज से आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंक्रीज होगी, हो सकता है कि मेरी ना हो, क्या करेंगे उसके बारे
और
आई एग्री,
में, राइट?
ओमेगा थ्री, ओमेगा थ्री उसको हेल्प करेगा ना जो कि डेफिशिएंट है, जिसको नहीं मिल रहा है प्रॉपर क्वांटिटी में, जिसका घर, घड़ा ऑलरेडी भरा हुआ है, उसमें आप ऊपर से पानी डालोगे तो वो तो पानी बहेगा ही ना नीचे।
तो घूम घुमा के बहुत बात वहीं पे आएगी अगर आपको जरूरत है।
मेरे हिसाब से उसका नाइन्टी परसेंट ऑफ द लोग उनका भरा नहीं होगा ओमेगा थ्री, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ।
ओमेगा थ्री मैं आई आई अग्री, मैं मानता हूँ ओमेगा थ्री के साथ मैं भी।
And same same goes for vitamin
हम्म।
हाँ, लेकिन मतलब you can not generalise
D.
Vitamin D, yes yes,
it.
नहीं, जनरलाइज नहीं कर सकते, लेकिन मैं मैं बोल रहा हूँ,
generalise नहीं किया जा सकता। जैसे और भी न्यूट्रिएंट्स हैं, जैसे मैग्नीशियम है, जैसे विटामिन डी है, ये चीजों के बारे में मोस्टली अगर आप जाके टेस्ट करवाओगे तो हो सकता है कि आप भी मतलब डेफिशिएंट निकले, हो सकता है।
हाँ आप देखो इन टर्म्स ऑफ, ये हम हिंदी में बना रहे हैं वीडियो, ठीक है, और कितने परसेंटेज लोग इसमें वेजिटेरियन होंगे, ठीक है, दैट इज अनदर थिंग।
तो दैट्स वाई आई, हाँ, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि हाँ, अगर हम्म, हम्म।
और कितने लोग वेजिटेरियन हैं और कितने लोग आप मतलब डाइट में आप फोकस करते हो कि हाँ मैं इतना ओमेगा थ्री मेरे को मिल रहा है, ठीक है। तो मैं I am giving you not a general recommendation, मैं ये बोल रहा हूँ कि ज्यादा से ज्यादातर लोग, like more people should be focusing on these supplements rather than डब्बास, बड़ा डब्बा, यू नो।
और, और इस ए, एक चीज और मैं जरूर यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ, कहीं आपको सुन के ये ना लगे देखने वालों को कि अगर मैं प्रोटीन, लेट्स से प्रोटीन की एग्जांपल ले लेते हैं, प्रोटीन में डेफिशिएंट हूँ तो मुझे वे प्रोटीन लेना चाहिए एंड मुझे अपनी डाइट के ऊपर फोकस नहीं करना चाहिए।
हाँ, बेसिक।
अगर मैं प्रोटीन की जगह अपने, अपनी डाइट की जगह पे प्रोटीन पाउडर ले रहा हूँ तो I am set and done, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पता नहीं इसके बारे में मु-, मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च देखी नहीं और ना ही इसके बारे में मुझे पता है, लेकिन आई कैन टेल यू जिस तरह के रिजल्ट्स आपको होल फूड से मिल सकते हैं, सप्लीमेंट आप बेहतरीन तरीके का ले लो, उस तरह का उस तरह का फील नहीं आएगा आपको, आप अपनी बॉडी में उस तरह के चेंजेस नहीं दिखोगे। जब जब मैंने प्रोटीन अपना होल फूड से लेने की कोशिश की, मैंने बहुत बार प्रोटीन जो पाउडर है बिल्कुल मतलब खत्म करके ना उसको अपनी लाइफ से मीट के ऊपर, एग्स के ऊपर ज्यादा जब जब मैंने फोकस किया है तब तब मैं जिम में मुझे अपनी परफॉर्मेंस अच्छी बेटर दिखाई दी है। तो अभी भी हम नहीं जानते हैं बहुत सारी चीज़ों के बारे में। अगर हम रिसर्च की भी बात करें तो कभी ना कभी कुछ ना कुछ नया कंपाउंड निकल आता है कि इस फूड में ये वाला है चीज़, ये इसकी अब्जॉर्प्शन को हेल्प करता है, इसलिए ये फूड आपका ज़्यादा हेल्प कर सकता है। तो हमें अभी बहुत ज़्यादा नहीं पता। हम लोग एज ह्यूमंस इवॉल्व इस तरह से नहीं हुए हैं कि चलो प्रोटीन खा लेते हैं, चलो ओमेगा थ्री खा ले, हम लोग इस तरह से इवॉल्व नहीं हुए हैं।
हम्म।
ओके, हम लोग इवॉल्व हुए हैं मछली खा के, उसमें हमें प्रोटीन भी मिल रहा है, ओमेगा थ्री भी मिल रहा है, एंड हम नहीं जानते कि उसमें और कुछ ऐसी चीजें हों जो कि इनकी एब्जॉर्प्शन में हमें हेल्प कर रही है, हमें अभी नहीं पता इन चीजों के बारे में। तो जो supplements है, it's it's not a replacement for your food. अगर आप फिलहाल आपको लेना पड़ भी जाए, अगर आप डेफिशिएंट आपने चेक करवाया या फिर आपको लगता है कि मुझे इस सप्लीमेंट से फायदा हो सकता है, तो वो भी आप इसको टेम्परेरी दिमाग में रख के कि चलो जब तक मेरी डाइट सॉर्ट आउट सप्लीमेंट करना।
सप्लीमेंट का तो नाम ही होता है ना कि सप्लीमेंट मतलब वो ऊपर से। हाँ।
सो, इसके साथ साथ मैं ये भी ऐड करना चाहता हूँ कि अगर ऐसा नहीं है कि आप सारी जिंदगी फिश ऑयल ही खाते रहोगे, वो कैप्सूल ही खाता खाते रहोगे, ये आपका गोल नहीं है।
हम्म।
फिलहाल के लिए अगर आपकी डाइट में इनफ फिश ऑयल अपना ओमेगा थ्री नहीं है, ओमेगा सिक्स बहुत ज्यादा है, तो उसको ठीक करना है आपको। एंड जब तक ठीक नहीं हो रहा है तब तक आप फिश ऑयल लेके चलो काम चला सकते हो। ये एक वो है स्पेयर जो होते हैं ना, जो हमारे स्पेयर व्हील होता है गाड़ी में, ये बिल्कुल उसकी तरह है।
स्पेयर पार्ट्स।
ऐसा नहीं होता अगर आपका टायर पंक्चर हो गया तो वो जो उसको मतलब एकदम साइड पे करके वो स्पेयर की के ऊपर ही आप हमेशा चलाते रहो, ये नहीं करते ना हम। तो ये है मेरा supplements को लेके ओवरऑल जो राय।
I agree, spare parts का logic I definitely agree, but at the same time I also believe lot of people, आपको पता नहीं कितना लोग ब्लड टेस्ट करते हैं, you know, who, how many people, comment कीजिए नीचे आपने लास्ट ब्लड टेस्ट कब किया आपका, ठीक है। ये क्या भाई इतना लंबा हो गया है वीडियो अभी।
चलो एंड कर दो भाई इसको एडिट भाई तू करेगा, इसको काट के तूने एक घंटा, बात सुन बात सुन बात सुन, एक घंटा सोलह मिनट को तूने काट के इसको आधे घंटे का बनाना है बस, इससे ज्यादा मत रखना।
<laughs> नहीं करेगा, नहीं करेगा, नहीं करूंगा मैं, नहीं करूंगा, आप करो प्लीज। भाई ये तो ये।
श्रेय अगर बहुत ज्यादा समझ में नहीं आए ना कि क्या करना है कैसे एडिट करना है, तो अपने वाला पार्ट सारा उड़ा देना, काट देना बस, ठीक है।
<laughs> मैं यही सोच रहा था अभी, यही यही मुझे उम्मीद थी नवजोत भाई से।
<laughs>
<laughs>